तो भाई आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने के लिए जा रही है। आज की वीडियो में आप लोगों के साथ कुछ इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन शेयर करने के लिए जा रहा हूँ कि भाई मैं यूट्यूब से कितना पैसा कमा रहा हूँ। चलें एक बात बताएं, आप लोग क्या चाहते हैं कि फुल स्पीड के अंदर एनिमेशन चलती हुई डन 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 होती हुई फुल एंगेजिंग वीडियो बनाई जाए, या इस तरीके से वीडियो बनाई जाए कि आप लोगों को तसल्ली से दिखाऊं भी और समझाऊं भी, क्योंकि बहुत से आप में से ऐसे व्यूअर्स होंगे जो ये शौक़ रखते होंगे यूट्यूब पे आने का, फेस चैनल बनाने का, फेसलेस चैनल बनाने का, ईच एंड एवरीथिंग। तो मेरा ख्याल है बड़े प्यार से, धीमे तरीके से, कोई जल्दबाजी नहीं, एक समझाने के स्टाइल के अंदर आप लोगों को ये सारी इन्फॉर्मेशन दिखाता हूँ कि भाई मैं दस हज़ार पे, पाँच लाख पे और वन मिलियन पे कितना मैक्सिमम कमा रहा हूँ और कितना मिनिमम कमा रहा हूँ। ओके, लेकिन आप लोगों को मज़े की बात बताऊँ, इसके अंदर काफ़ी सारा झूठ भी शामिल होगा कि मैं इतना कमा रहा हूँ, क्योंकि इसी वीडियो में मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि ये जितनी अर्निंग आप लोगों को नज़र आ रही है, इस अर्निंग को मल्टीप्लाई बाय टेन कर दें, टू थ्री फोर फाइव नहीं, मल्टीप्लाई बाय टेन कर दें, उतनी अर्निंग भी मुझे हो रही है। वो कैसे हो रही है वो भी इसी वीडियो के अंदर आप लोगों को मिलेगा। तो वीडियो बहुत मज़े की होने वाली है, इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, मोटिवेशनल होने वाली है। जो जो बंदा अपना यूट्यूब का कैरियर स्टार्ट करना चाहता है वो बंदा इस वीडियो को देखे बगैर अपना यूट्यूब का कैरियर स्टार्ट ना करे, क्योंकि उसको सारी हकीकतें, सारी असलियत यूट्यूब की इस वीडियो में उसको मिल जाएगी। तो बाकी चवले मारेंगे किसी और वीडियो में। चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर, लाइव सारे सिनेरियो आप लोगों को दिखाता हूं और समझाता हूं कि इसके अंदर क्या चलता है, क्यों चलता है, कैसे चलता है और कितना चलता है। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। फर्स्ट टाइम चैनल तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें, क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन हर कोई छुपाता है, बेचता है, वो आप लोगों का भाई आप लोगों को बताता भी है और फ्री में देता है। चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। अच्छा, हम इसको तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर देंगे, दस हज़ार व्यूज़ पे, पाँच लाख व्यूज़ पे और वन मिलियन व्यूज़ पे। और उसमें देखते हैं कि मिनिमम कितनी है और मैक्सिमम अर्निंग कितनी होती है। ठीक है, मिनिमम भी देखेंगे, मैक्सिमम भी। अच्छा, इसमें थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। दस का मतलब ये नहीं कि बाटा रेट दस, दस ग्यारह बारह हज़ार भी हो सकते हैं। पाँच लाख का मतलब बाटा रेट पाँच लाख नहीं, साढ़े पाँच वगैरह ऊपर नीचे, या वन मिलियन का मतलब वन पॉइंट टू थ्री भी हो सकते हैं। ठीक है, मतलब इतने एग्जैक्ट तो अब मैं ढूंढ के ला नहीं सकता था कि अपने चैनल में से, तो इसलिए ओवरव्यू मतलब कि एक राउंड फिगर हमारे जहन में है पड़ा। ठीक है, चलें अब इसको करते हैं हम स्टार्ट। इसमें एक बात आप लोगों ने जहन में रखनी है, ये चैनल भी पाकिस्तानी है, इसमें जो वॉइस ओवर मतलब जो लैंग्वेज यूज़ की गई है वो भी पाकिस्तानी मतलब कि उर्दू है। इसके जो व्यूवर्स हैं वो भी हंड्रेड परसेंट पाकिस्तानी हैं, लेकिन नाइन्टी परसेंट Pakistan से व्यूज़ आते हैं, बाकी टेन परसेंट लाइक जो पाकिस्तानी अमेरिका में रहते हैं, कनाडा में, जर्मनी में, यूएई में, सऊदी अरेबिया में, वो भी पाकिस्तानी है। मतलब ओवरऑल मिला के इसकी जितनी भी ऑडियंस है वो पाकिस्तानी है। तो पाकिस्तानी ऑडियंस को मद्देनज़र रखते हुए सबसे पहली वीडियो और उसके व्यूज़ और अर्निंग आप लोग देखें। इसको थोड़ा सा ना ऑब्जर्व करना है आप लोगों ने। वन पॉइंट टू मिलियन व्यूज़ हैं, और तेरह सौ डॉलर इसके ऊपर अर्निंग है। बारह लाख व्यूज़ के ऊपर तेरह सौ डॉलर अर्निंग है। ओके, अब अब बिल्कुल इसके साथ देखें, बिल्कुल ही इसके साथ देखें, 1.5 मिलियन, 15 लाख व्यूज़ हैं, लेकिन अर्निंग कितनी है? ग्यारह सौ डॉलर। समझ रहे हैं इस बात को? तीसरी वीडियो पे आए तो 1.2 वही सेम वाली है और अर्निंग इसकी कितनी है? 1100। अब यहाँ पे आप लोग देखें कि इसमें अर्निंग ज़्यादा क्यों है, इन तीनों में कम क्यों, दोनों में कम क्यों है, जबकि व्यूज़ इसके कम है और अर्निंग इसकी ज़्यादा है, व्यूज़ इनके ज़्यादा हैं, अर्निंग इनकी कम है। तो ये बात समझनी है आप लोगों ने, ठीक है, कि इसीलिए तो मैंने आप लोगों से मैक्सिमम और मिनिमम बोला था। मैक्सिमम इसकी इसलिए ज़्यादा है कि इसके कीवर्ड के अंदर आते हैं, सिंपल सी बात है, हर किसी को पता है कि कीवर्ड्स की बेसिस के ऊपर महंगे ऐड आते हैं। तो इसके कीवर्ड में देखें ज़रा, इसके टाइटल के अंदर मैंने ये लिखा था English news channel like BBC and CNN। तो बीबीसी एंड सीएनएन की वजह से इसका जो मेरा सीपीएम था इस वीडियो का वो बहुत ज़्यादा हाई हो गया, ठीक है, इन दो कीवर्ड्स की वजह से। तो इस वजह से जब सीपीएम हाई हुआ तो मतलब सीपीएम का मतलब होता है कॉस्ट पर माइल, मतलब कि आप लोगों को हज़ार व्यूज़ पे कितने डॉलर मिलेंगे आसान लफ्ज़ों में, ठीक है। तो इसके ऊपर मुझे ज़्यादा मिलने लग गए, उनके ऊपर मुझे कम मिलने लग गए। तो मैक्सिमम हम बात करें इस सिनेरियो में तो एक लाख व्यूज़ के अगेंस्ट मुझे 105 या 110 डॉलर आप लोग कह सकते हैं मुझे अर्निंग हुई है मिलियन के केस में, ओके। और मिनिमम कितनी हुई है? मिनिमम 15 लाख के अगेंस्ट अगर मुझे 1100 हुई है तो इसका मतलब है कि एक लाख के अगेंस्ट, एक लाख व्यूज़ के अगेंस्ट मुझे 70 से 80 डॉलर एन एवरेज अर्निंग हुई है, ओके। अब दूसरा सिनेरियो देख लेते हैं। ये सिनेरियो है 5 लाख वाला, ठीक है, इसके अंदर 5 लाख वाले भी हैं और 6 लाख वाले भी हैं वगैरह वगैरह। अब इसमें देखें आप लोग तो इसके टोटल छः लाख तिहत्तर हज़ार व्यूज़ हैं, जबकि इसकी अर्निंग जो है वो 1.2, 1.5 मिलियन वाले से भी ज़्यादा है, ठीक है। देखें छः लाख तिहत्तर हज़ार इसके टोटल व्यूज़ हैं और इसके ऊपर अर्निंग कितनी हुई हुई है? तकरीबन सोलह सौ डॉलर। एक हज़ार व्यूज़ के अगेंस्ट मुझे यहाँ पे कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ है अभी आप लोगों को दिखा देता हूँ। एक हज़ार व्यूज़ के अगेंस्ट मुझे थ्री पॉइंट फोर डॉलर दिया गया है, एक हज़ार व्यूज़ के अगेंस्ट, ठीक है। ये क्यों हुआ है ये भी आप लोगों को समझाता हूँ। उसके बाद दूसरी वीडियो देख लेते हैं। ये देखें ये पाँच लाख व्यूज़ हैं, उससे भी कम है और अर्निंग उससे भी ज़्यादा है। मज़ा नहीं आ गया? अच्छा, इसके रेवेन्यू सेक्शन में जाते हैं तो रेवेन्यू सेक्शन में जाके मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो ये देखें यहाँ पे मुझे एक हज़ार व्यूज़ के अगेंस्ट चार डॉलर दिए गए हैं, ठीक है। अच्छा, अब नेक्स्ट आते हैं, यहाँ पे ये वीडियो देखें तो भाई पाँच लाख व्यूज़ हैं और हज़ार डॉलर भी पूरा नहीं हुआ, ठीक है। इसके अगर सीपीएम के अंदर चले जाएं कि मुझे एक हज़ार व्यूज़ के अगेंस्ट कितना मिला तो टोटल दो डॉलर, ओके। अब ये सीन सिनेरियो क्यों है, आप लोग देखें तो ये टाइटल क्या है, अमेज़ॉन। उन दिनों अमेज़ॉन की Pakistan के अंदर बहुत चर्चा थी। अमेज़ॉन जो है वो डायरेक्टली Pakistan को ऐड सर्व कर रहा था। तो भाई अमेज़ॉन का टॉपिक जो था वो बहुत हॉट टॉपिक था और ये जो प्रोसेस था ये बहुत मतलब कि हॉट प्रोसेस था और सबसे अच्छा और खूबसूरत तरीके से मैंने ही रिप्रेजेंट किया था पूरे Pakistan के अंदर, तो इसलिए मेरी वीडियो भी टॉप सर्च रैंकिंग में आई और यहाँ से मुझे अच्छी खासी अर्निंग हुई, जबकि व्यूज़ इसके ऊपर निहायत कम हैं। ठीक है, ये देख लें आप लोग, छः लाख तिहत्तर हज़ार के अगेंस्ट कितने जी, तकरीबन सोलह सौ डॉलर इसके ऊपर आए। अच्छा, अब यहाँ पे ये आप लोगों ने देखना कि ये वीडियो थी टोटल बारह मिनट की, ठीक है, बारह मिनट बावन सेकंड की। अब यहाँ पे अमेज़ॉन के दूसरे फ्री कोर्स के ऊपर आए, यहाँ पे वीडियो की लेंथ है छब्बीस मिनट, तब इसके ऊपर मुझे सीपीएम ज़्यादा मिला है। क्यों? जितनी वीडियो लंबी होती है उसके दरमियान में ज़्यादा ऐड चलते हैं, तो सिंपल सी बात है जितने ज़्यादा ऐड चलेंगे उतनी ज़्यादा अर्निंग होती है। और टॉपिक ये भी क्या था, प्राइम टॉपिक कौन सा, Amazon associates, Amazon affiliate marketing और अमेज़ॉन। ओके, तीसरा टॉपिक अगर आप लोग देखें तो भाईजान इसके अंदर सिंपल मैंने उर्दू के अंदर टाइटल लिखा था, यूके का टिकटॉक अकाउंट कैसे बनाएं, ठीक है, और इसके अंदर Pakistan का कीवर्ड भी यूज़ किया। तो क्या हुआ, तो ये हुआ जनाबे वाला कि भाई मुझे अर्निंग बहुत कम हुई, लेकिन टॉपिक इंपॉर्टेंट था तो मैंने वीडियो बनानी ही बनानी थी, लेकिन इसके अगेंस्ट अर्निंग बहुत कम हुई एज़ कंपेयर टू अगर आप लोग देखें अमेज़ॉन की वीडियोस के। दूसरा सिनेरियो समझ आ गया आप लोगों को, मिनिमम मैक्सिमम की समझ आ गई आप लोगों को। तीसरे सिनेरियो पे चलते हैं। यह है जी लाख से दो लाख वाला सिनेरियो, चेक करें। टोटल दो लाख छप्पन हज़ार व्यूज़ पे हज़ार साढ़े नौ सौ डॉलर, ठीक है, ये दो लाख छप्पन है, इसको देखें तो पाँच लाख तीस डबल थे, ये डबल और अर्निंग आठ सौ, ये फिफ्टी परसेंट उससे और अर्निंग उससे ज़्यादा। समझें इस बात को क्यों है, बताता हूँ। दूसरी वीडियो देखें ज़रा, इसी कैटेगरी के अंदर जो आती है दो लाख छियासठ हज़ार, अर्निंग टोटल दो सौ चालीस डॉलर। तीसरी वीडियो देखें जो इसी कैटेगरी में आती है दो लाख सैंतालीस हज़ार, अर्निंग टोटल एक सौ चौंतीस डॉलर। तीसरी वीडियो ये देखें एक लाख बैतालीस हज़ार, अर्निंग टोटल एक सौ चौंतीस डॉलर। अब यहाँ पे ये समझें कि इस वीडियो के ऊपर दो लाख छप्पन हज़ार पे एक हज़ार डॉलर की तकरीबन अर्निंग क्यों हुई है। पहली बात, ये वीडियो बीस मिनट की है। दूसरी बात, इसका टाइटल देखें, टाइटल में क्या है, ड्रॉप शिपिंग शॉपिफाई। शॉपिफाई की जितनी एडवर्टाइजमेंट आजकल सोशल मीडिया पे चल रही है, आप लोगों से कोई छुपा ढका है नहीं। और जब शॉपिफाई को एक टारगेटेड वीडियो मिली है जो है ही शॉपिफाई से रिलेटेड, तो शॉपिफाई ने इसके ऊपर ऐड भेजे, जिसकी वजह से मुझे मैक्सिमम अर्निंग हुई। ऊपर से वीडियो थी बीस मिनट की, मल्टीपल ऐड चले, तो भाई सीपीएम देख लेते हैं कि इसके ऊपर सीपीएम कितना मिला। सीपीएम मिला तकरीबन छः डॉलर का। ओके, समझ आई इस बात की। अब दूसरा सिनेरियो देख लेते हैं। सेम उतने ही व्यूज़ हैं, बल्कि उससे ज़्यादा व्यूज़ हैं, लेकिन अर्निंग बहुत कम है, बहुत कम। क्यों? जस्ट because एक तो लेंथ छोटी है, वो बीस मिनट की थी या बारह मिनट की थी, ऐड कम चले। दूसरा सिंपल सी बात है, पाकिस्तानी टॉपिक था, उर्दू में टाइटल था, सिंपल is that. Okay, यहाँ से आप लोग समझते जाएंगे कि कीवर्ड का कितना बड़ा इफ़ेक्ट होता है आपकी अर्निंग के ऊपर। तीसरा यहाँ पे देखें तो भाई इस्लामिक स्टोरीज, इस्लामिक चैनल कैसे बनाएं वगैरह वगैरह, इस तरह का ये टाइटल था। तो भाई टोटल Pakistan बेस्ड टाइटल था, टोटल उर्दू बेस्ड टाइटल था। तो इसमें क्या दो लाख सैंतालीस हज़ार पे टोटल एक सौ चौंतीस डॉलर अर्निंग हुई। रेवेन्यू सेक्शन के अंदर हम आते हैं तो एक डॉलर भी पूरा नहीं मिलेगा आप लोगों को, ज़ीरो पॉइंट एट सेवन डॉलर मिला टोटल, ठीक है, एक हज़ार व्यूज़ के ऊपर। क्या वजह है? बिल्कुल ऑडियंस जो है वो पाकिस्तानी है, जबकि वीडियो की लेंथ देख लें तो इकतीस मिनट की ये वीडियो है, ठीक है, ये कंप्लीट ट्यूटोरियल है। नेक्स्ट केस आप लोग देखें, सेम वही Pakistan का टाइटल है, Pakistan के इसमें सर्चिंग है, Pakistan से इसकी व्यूअरशिप है और Pakistan का ही ऐड इसको मिल रहा है और Pakistan का कीवर्ड जो है वो सबसे लो क्वालिटी कीवर्ड है। तो उसके अगेंस्ट क्या हुआ, एक लाख बैतालीस हज़ार व्यूज़ के अगेंस्ट एक लाख सॉरी एक सौ चौंतीस डॉलर, ये भी तकरीबन एक डॉलर से कम का C P M, sorry one point six dollar का सी पी एम मिला है, आर पी एम एक डॉलर से कम का मिला है, ठीक है। सेम अगली वीडियो देखें तो एक लाख चौदह हज़ार व्यूज़ हैं और एक सौ डॉलर टोटल अर्निंग हुई है, ठीक है। तो इसमें भी सेम वही टाइटल का रोल है और एक लाख सत्ताईस हज़ार पे one sixty nine dollar earning हुई है। क्यों? इसके अंदर फिर अमेज़ॉन का कीवर्ड यूज़ है, अमेज़ॉन इन्फ्लुएंसर प्रोग्राम, ठीक है, उसके ऊपर मैंने ये वीडियो बनाई थी। तो देखें मेरा सीपीएम जो है वो वन क्रॉस कर गया है। अच्छा, अब देखते हैं कि रेवेन्यू सेक्शन में जाके मुझे सीपीएम कितना मिला है। तो टू डॉलर का तकरीबन मुझे यहाँ पे सीपीएम मिला है। क्यों? जस्ट बिकॉज ऑफ अमेज़ॉन का कीवर्ड, ठीक है, अमेज़ॉन इन्फ्लुएंसर प्रोग्राम का कीवर्ड, जस्ट इसकी वजह से। अगर इसके टाइटल के अंदर से मैं ये Pakistan निकाल देता तो ये जो मेरा 1.99 है ये कम से कम 3.99 मेरा यहाँ पे सीपीएम होता, क्योंकि अमेज़ॉन के कीवर्ड पे मैक्सिमम अर्निंग होती है। समझें इन बातों को। उसके बाद यहाँ पे एक और है, इसके ऊपर देखें तो 164 के टोटल व्यूज़ हैं, लेकिन अर्निंग जो है वो अच्छी खासी है, अच्छी खासी, ठीक है। टोटल एक डेढ़ लाख व्यूज़ के ऊपर आप लोगों को 300 डॉलर की अर्निंग है। रेवेन्यू सेक्शन के अंदर आए, यहाँ पे सीपीएम देखें तो तकरीबन 2.7 का आप लोगों को सीपीएम मिल रहा है। क्यों? वजह just because of the keyword of Binance, Binance copy trading, Binance copy trading for beginners. अच्छा, इसके अंदर ये जो आखिरी कीवर्ड है बाइनेंस कॉपी ट्रेडिंग से पैसे कैसे कमाएं, अगर मैं ये निकाल देता, just Binance copy trading, Binance tutorial for beginners रहने देता, तो मेरा जो सीपीएम है वो यहाँ पे 2.69 से बढ़ के कम से कम 3.5 तक होता। लेकिन मैं क्यों नहीं रहने दे इसको काट रहा, क्यों? क्योंकि इन कीवर्ड्स के ऊपर वीडियो रैंक करती है और सर्चेबल बनती है। क्लियर? समझे इन बातों को। अब आखिरी सिनेरियो, सबसे थोड़े व्यूज़ वाली मैं वीडियो ढूंढ रहा था तो ये वीडियो मुझे मिली। इस वीडियो के ऊपर देखें सत्रह हज़ार टोटल व्यूज़ हैं, लेकिन अर्निंग अच्छी है, दस डॉलर है। क्यों?
यहाँ पे भी अच्छे कीवर्ड यूज़ हुए हैं, इंटेंगल, न्यू नैरेटिव वगैरह वगैरह। वन डॉलर का यहाँ पे मुझे सीपीएम मिल रहा है, ठीक है। तो ये आप लोगों के आंखों के सामने है। ऑडियंस पाकिस्तानी है, ईच एंड एवरीथिंग पाकिस्तानी है, बट सीन क्या है? सीन है जस्ट कीवर्ड्स की गेम, सीन है जस्ट वीडियो की लेंथ और सीन है just topics. Keep in mind, जो व्लॉगिंग करते हैं और उनके टाइटल टोटल पाकिस्तानी होते हैं, उनको माजरत के साथ अपनी बीवियां दिखानी पड़ती हैं, बीवियों को नचवाना पड़ता है, क्योंकि उनको सीपीएम इतना लो मिलता है कि उनको थोड़ी सी अर्निंग करने के लिए, ये दस डॉलर करने के लिए सत्रह हज़ार व्यूज़ नहीं बल्कि सत्रह लाख व्यूज़ तो खैर बहुत ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन एक लाख सत्तर हज़ार व्यूज़ उनको लेने पड़ते हैं इतनी अर्निंग कराने के लिए। तो जाहिर सी बात है, जब तक बीवियां नहीं दिखाएंगे, बीवियां नहीं नचाएंगे, तो उनको सत्रह हज़ार व्यूज़ के ऊपर कभी भी दस डॉलर नहीं मिलेंगे। तो उनकी मजबूरी होती है बीवियां नचाना और बीवियां दिखाना। ये एक मेरा चैनल है जनाबे वाला, व्लॉग्स का ही चैनल है, ठीक है। मैं अगर Pakistan से बाहर किसी भी कंट्री में मूव करता हूँ तो मैं वहाँ के व्लॉग ज़्यादातर डालता रहता हूँ यहाँ पे, और वैसे भी छोटे मोटे कभी कभार डाल दिए। तो इसकी जो देखें यहाँ पे इसका टाइटल देखें, बिल्कुल पाकिस्तानी है, सारा कुछ है, ओके है। नौ मिनट की वीडियो है, एवरेज व्यू ड्यूरेशन भी अच्छी है, लेकिन सब कुछ पाकिस्तानी चल रहा है ना, टाइटल वगैरह ईच एंड एवरीथिंग Pakistan की ऑडियंस के मुताबिक। तो दो लाख पंद्रह हज़ार व्यूज़ के ऊपर अर्निंग देख रहे हैं पचपन डॉलर, ठीक है। अब वही आप लोगों को याद होगा ये कितने, दो लाख पंद्रह हज़ार के ऊपर पचपन डॉलर और दो लाख पचपन हज़ार के ऊपर, तकरीबन पचपन हज़ार के ऊपर साढ़े नौ सौ डॉलर। किधर पचपन डॉलर और किधर साढ़े नौ सौ डॉलर। इस बात को आप लोग समझ रहे हैं, फ़र्क समझ रहे हैं। तो आप लोग ज़रा व्लॉग वालों को बेचारों की मजबूरी समझा करें कि उन बेचारों को क्यों अपनी बीवियां नचवानी पड़ती हैं, दिखानी पड़ती हैं, क्योंकि उनको व्यूज़ बहुत ज़्यादा चाहिए होते हैं। क्योंकि इस तरह के व्यूज़ के ऊपर इस तरह की अर्निंग उनको मर के भी नहीं मिल सकती अगर वो अपनी बीवियां ना नचवाएं। तो इसलिए उन बेचारों को यहाँ पे एक मिलियन का साइन दिखाना होता है, तब जाके उनको इतनी तकरीबन अर्निंग होती है। और वो मिलियन का साइन दिखाने के लिए ना उनको मज़हब की तमीज़ होती है, ना उनको माशरे की तमीज़ होती है, ना कुछ होती है। बस बीवी नचती रहे, पैसा आंदा रहे। यहाँ पे मैं कुछ बुरी बातें आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए जा रहा हूँ जो आप लोगों को सुनने में बुरी लगेंगी, लेकिन मेरे लिए वो बहुत अच्छी हैं। एज अ क्रिएटर वो बहुत अच्छी हैं, एज अ व्यूअर वो बहुत बुरी लगती हैं। अभी आप लोगों ने जो मेरी ये बात सुनी है, एज अ क्रिएटर बन के सुननी है, एज अ व्यूअर बन के नहीं सुननी। क्रिएटर के लिए यूट्यूब से पैसा कमाने का सिर्फ एडसेंस मकसद नहीं होता। जो क्रिएटर होता है उसका जो मेन फोकस होता है, जब तक उसके लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट नहीं होते तो उसका जो मेन फोकस होता होता है वो अपने सब्सक्राइबर्स और एडसेंस की अर्निंग होता है। अब एज अ क्रिएटर बन के आप लोगों ने ये बात सोचनी है कि एक वीडियो जो हमें बनानी पड़ती है, फॉर एग्जांपल किसी के ऑर्डर पे बनानी पड़ती है, लाइक किसी का ऑर्डर आ गया, आ, किसी ने मुझे स्पॉन्सर कर दिया, उस स्पॉन्सर का भी मैं पैसा लेता हूँ। उसके बाद आप लोगों के साथ वीडियो बना के शेयर करता हूँ, उसके ऊपर जो ऐड चलता है उसका भी मैं पैसा लेता हूँ। 90% ऐसे भी प्लेटफॉर्म्स होते हैं जिनके ऊपर एफिलिएट मार्केटिंग होती है। लाइक आप लोगों को भेजा जाता है जी कि फ़लाँ वेबसाइट के ऊपर जाके अकाउंट बना लें, ये कर लें, वो कर लें। उसके अंदर जो लिंक यूज़ होता है, एक नॉर्मल लिंक होता है, एक एफिलिएट लिंक होता है। तो एफिलिएट लिंक से जो जाके ज्वाइन करते हैं उसका भी एक अलहदा से अर्निंग का प्रोसेस जो है वो जारी रहता है। ये एज अ क्रिएटर बन के बात सोचनी है आप लोगों ने, तो आप लोगों को पता लगेगा कि सिनेरियो क्या है। एज अ व्यूअर बन के सोचेंगे तो आप लोगों को बात मेरी बहुत बुरी लग रही होगी और आप आज के बाद जिस भी क्रिएटर को देखेंगे, वीडियो को देखेंगे, आप उनको देखेंगे ही ऐसी नज़र से कि अच्छा पुत्र ये काम कर रहे हो, ठीक है। तो आप लोगों के सामने मैं सारी सिचुएशन, सारा प्लेटफॉर्म, सारी गिदड़ सिंगी क्लियर करके रख रहा हूँ। पिछले दिनों मैंने एक आम सा सादा सा एक इंटरव्यू दिया अपने एक कज़न को। उसके अंदर मैंने चाहते हुए या ना चाहते हुए मैंने बताया कि मैं तेरह चैनल्स के ऊपर काम कर रहा हूँ, थर्टीन चैनल्स पे काम कर रहा हूँ। शुरू में याद होगा मैंने आप लोगों को बताया था कि जितनी अर्निंग अभी आप लोगों ने सारी देखी है, मैं इससे मल्टीप्लाई बाय टेन अर्निंग निकाल रहा हूँ। वो कैसे? अब फिर आप लोगों ने क्रिएटर बन के सोचना है, व्यूअर बन के नहीं सोचना। क्रिएटर के माइंड में बहुत सारी चीज़ें आती हैं। मसलन मुझे Pakistan की ऑडियंस से फ़ायदा नहीं हो रहा, क्रिएटर बन के सोचें, ठीक है। व्यूअर बन के गालियाँ निकालनी है वो बाद में निकालिएगा, लेकिन पहले प्रैक्टिकल अप्रोच के ऊपर, ग्राउंड रियलिटी के ऊपर आके सोचना है। मुझे Pakistan की ऑडियंस से फ़ायदा नहीं हो रहा, मतलब किस किस चीज़ से फ़ायदा नहीं हो रहा? फ़ायदा इस चीज़ से नहीं हो रहा कि Pakistan के अंदर जो मेरा व्यूअर है, जब वो मेरी वीडियो देखता है तो उसके ऊपर जो ऐड चलता है वो बहुत सस्ता होता है। At the end ultimate goal क्या है? पैसा ही है, अर्निंग ही है। तो इसका क्या मतलब है कि Pakistan के अंदर यूट्यूब चैनल के ऊपर काम करना छोड़ दिया जाए? नो, बक बकवास है अगर ऐसी बात कोई करता है। इसको भी आप लोगों ने साथ में रखना है, लेकिन अल्टीमेटली हमें अपना दूसरा एंगल जो है वो लाजमी से सीधा करना पड़ता है, जिसके अंदर हमारा टारगेट Pakistan से हट के ऑल ओवर the world है। आप लोगों को पता है इंग्लिश एक इंटरनेशनल लैंग्वेज बन चुकी है। जिस मुल्क में Pakistan को देख लें, आप लोगों की नेशनल लैंग्वेज उर्दू है, लेकिन आप लोगों को इंग्लिश भी समझ आती है। इसी तरीके से पूरी दुनिया में जिनको कुछ भी समझ नहीं आता उनको इंग्लिश लाजमी से समझ आती है। तो मतलब जब आपका कंटेंट इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर आता है, आप लोगों की ऑडियंस का स्कोप बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। दुनिया के हर कोने में आप लोगों की वीडियो समझी जा सकती है। इसके बाद एक प्रॉब्लम और यहाँ पे आ जाता है कि यूट्यूब ने ऑटो एक ऐसा एल्गोरिदम डिज़ाइन किया है कि फॉर एग्जांपल मैं वीडियो बना रहा हूँ इंग्लिश में, तो यूट्यूब का एल्गोरिदम जो है वो इंग्लिश को बहुत अच्छा अंडरस्टैंड करता है, उर्दू को इतना अच्छा अंडरस्टैंड नहीं करता। तो जब वो इंग्लिश को अंडरस्टैंड कर रहा है, मैंने बनाई है वीडियो इंग्लिश में, लेकिन मेरी वीडियो एक ऐसा बंदा देख रहा है जिसके मोबाइल के अंदर हर एप्लीकेशन, जिसकी मोबाइल की सेटिंग स्पेनिश है, हर चीज़ उसकी स्पेनिश में है, तो यूट्यूब के एल्गोरिदम में इतनी पावर है कि वो ऑटो ट्रांसलेट कर दे किसको, इंग्लिश को स्पेनिश में, लेकिन वो हिंदी को या उर्दू को स्पेनिश में कन्वर्ट नहीं कर सकता। मतलब कि आने वाले दिनों में शायद कर ले, लेकिन फ़िलहाल में नहीं कर पा रहा। तो इस बात का मतलब समझें, कि जब आपका कंटेंट इंग्लिश में होता है तो वो all over the world reliable है और मतलब कि आपको वो रिटर्न दे सकता है, क्योंकि पूरी दुनिया उसको समझ सकती है। इससे क्या हुआ, आपका जो यूट्यूब की ऑडियंस की डोमेन है वो बहुत बढ़ जाएगी। अब ऑडियंस की डोमेन सादा लफ्ज़ों में समझाऊं, मेरी ये वीडियो सिर्फ वो बंदे देख रहे हैं जिनको यूट्यूब से इंटरेस्ट है काम करने में। एक बंदा है वो आके गाना अपलोड कर देता है, ठीक है, कोई गाना या कोई अजीब सी वीडियो डाल देता है। अब वो गाना जो है बच्चा भी देखेगा, बूढ़ा भी देखेगा, पढ़ा लिखा भी देखेगा, अनपढ़ भी देखेगा, औरत भी देखेगी, मर्द भी देखेगा। उस वीडियो का स्कोप बहुत ज़्यादा है। मेरी वीडियो का स्कोप बहुत लिमिटेड है। मेरी वीडियो सिर्फ वो लोग देखेंगे जिनको थोड़े बहुत को पता है कि online earning होती है, फिर थोड़े बहुत को पता है कि यार यूट्यूब से भी पैसा आता है, फिर थोड़े बहुत इसमें इंटरेस्ट लेते हैं, उनमें से जो थोड़े बहुत आके सर्च करते हैं सिर्फ वो मेरी वीडियो पे आएंगे। इसको कहा जाता है स्कोप ऑफ वीडियो। तो एज अ क्रिएटर इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए हमने स्टार्ट किया यूट्यूब ऑटोमेशन। अब यूट्यूब ऑटोमेशन में क्या होता है, हर चीज़ हमें बनी बनाई मिलती है। हमें वॉइस ओवर भी इंग्लिश के अंदर बना बनाया मिलता है, ह्यूमन की आवाज़ में, इंसान की आवाज़ में, एआई का नहीं। बनता एआई से है लेकिन क्लोन करके बनता है, ठीक है। तो मतलब हमें वॉइस ओवर बना बनाया मिल जाता है। उसके बाद हमने कुछ पैसे, जब आप लोगों से पाकिस्तानी ऑडियंस वाले चैनल के ऊपर आप लोगों ने मेहनत की, थोड़ा जान लगाया, तो क्या हुआ, आपको थोड़ा पैसा मिलना शुरू हुआ। जब पैसा मिलना शुरू हुआ तो आप में जिगरा आ जाता है इन्वेस्ट करने का, ठीक है। तो फिर हमारे अंदर थोड़ा सा जिगरा आया इन्वेस्ट करने का। इन्वेस्ट हमने क्या किया, टूल्स के अंदर इन्वेस्ट किया। ऐसे टूल्स हमने देखे जो हमें वॉइस ओवर भी निकाल के देते हैं, जो हमें प्राइम वीडियोस भी निकाल के देते हैं, जो अल्टीमेटली लाइसेंस्ड होती हैं, जिनके ऊपर दुनिया का कोई बंदा ये क्लेम नहीं कर सकता था कि ये वीडियो मेरी है। बिल्कुल प्राइम वीडियोस मिलती हैं हमें। उसके बाद थर्ड, ऑलरेडी मेरे पास तो टीम्स हैं जो वीडियो एडिटिंग वगैरह वगैरह का ये काम धंधा करते हैं हम लोग। अगर ना भी होती तो मैं खुद करता, पर्सनली करता भाई, मुझे क्या इसमें, मैं क्यों किसी बंदे को हायर करूं। और वीडियो असेंबल करके यूट्यूब पे अपलोड कर देते हैं। अब जब इंग्लिश का कंटेंट निकालते हैं फिर इसके अंदर डिफरेंट निचेज आ जाती हैं, जो कि हमने अपने पेड कोर्स में सारी चीज़ें सिखाई हुई हैं, बताई हुई हैं, वो मसला नहीं है। आप लोगों को वैसे यूट्यूब पे भी फ्री में मिल जाएंगी। तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये आता है कि अगर आप लोगों का एक सोर्स ऑफ अर्निंग नहीं है, चाहे आपकी जॉब है, चाहे आपका छोटा मोटा बिजनेस है, चाहे आपका पाकिस्तानी निच के ऊपर यूट्यूब चैनल है, कुछ भी है, जब तक आप लोगों का एक रिलायबल सोर्स ऑफ इनकम नहीं है तब तक आप ये ऑटोमेशन वाले शशके शायद कम अफोर्ड कर सकें। क्यों? इनके ऊपर शुरू में हल्की फुल्की आपकी इन्वेस्टमेंट होती है और उसके बाद ये नहीं होता कि हमने आज चैनल बनाया तो कल अन्नी डल जाएगी। बट ये रियलिटी है कि उस कंटेंट का स्कोप बहुत है, उस कंटेंट की ट्रैफिक बहुत है, उस कंटेंट में पोटेंशियल बहुत है और अर्निंग बहुत ज़्यादा है। लेकिन वो आपके सारे सोर्सेज जिसमें सबसे ज़्यादा आपका टाइम और आपका दिमाग यूज़ होता है। तो हमने जो मैनेज किया हुआ है वो अपनी टीम में काम डिस्ट्रीब्यूट करके बर्डन लो किया हुआ है। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो सोच रहे होंगे कि हमें भी ये काम करना चाहिए, लेकिन ਸਾਡੇ ਕੋਲ टीम नहीं है तो ये है तो वो फलाना है, तो भाई नहीं है तो खुद कर लें। खुद अभी ऑटोमेशन की तरफ नहीं जाना चाहते तो रियल चैनल के ऊपर आ जाएं। अब रियल चैनल की हकीकत मैंने आप लोगों के सामने खोल के रख दी। Pakistan से कंपैरेटिवली Pakistan में जो जॉब सिनेरियो है, Pakistan में जो एक सैलरी का रेट है, उससे कहीं दर्जे अच्छा आप लोग Youtube चैनल से कमा सकते हैं। यहाँ से कमाएं, फिर वहाँ पे लगाएं, इन्वेस्ट करें, पैसा निकालें, पैसे से पैसा बनाएं। होप्स हो मेरी आज की वीडियो आप लोगों को बहुत बुरी लगी होगी, लेकिन मैं चाहता था कि आप लोगों को बुरी लगे। आप लोगों को बुरी लगेगी तो आप लोगों में थोड़ी सी मोटिवेशन आएगी और आप लोगों में थोड़ी सी हिम्मत आएगी कि यार ऐ कर सकते था, ਅਸੀ क्यों नहीं कर सकते। आप बिल्कुल कर सकते हैं, आप मुझसे बहुत गुना अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि मैं एक नैला, एक नलायक, एक बैक बेंचर और ऐसा बंदा हूँ जिसने आज तक अपनी एमएस की यूनिवर्सिटी से जाकर डिग्री नहीं उठाई। मैं तो इस तरह का वेला और नैला बंदा हूँ। आप लोग तो माशाल्लाह से वैसे पाकिस्तानी जो है वो जुगाड़ में सबसे आगे हैं और उसके बाद बहुत स्मार्ट हैं, आप लोगों के फ्रेश माइंड हैं जो स्पेशली स्टूडेंट हैं, आप लोगों को तो बहुत अल्लाह ताला ने तगड़ा दिमाग दिया हुआ है और सोसाइटी जिस तरह की इस एज के अंदर आप लोगों को फैसिलिटीज़ मिल रही हैं, हमें तो ये भी नहीं थी। तो इंशाअल्लाह अगर आप लोग थोड़ी सी गैरत करते हैं, जिसकी कमी है वो आप लोग अगर इसकी थोड़ी सी गोली शोली खा लें तो आप लोगों को पैसा कमाने से डॉलर्स में Pakistan में रहते हुए कोई भी नहीं रोक सकता। बाकी अगर आप लोगों को कोई रोक सकता है तो वो आप खुद हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। Pakistan पाइंदाबाद।